नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे शारजाह वॉरियर्स और डेजर्ट वाइपर्स के बीच में होने वाले इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी या फिर यूएई टी ट्वेंटी के मैच नंबर 23 के बारे में, जो कि आज शाम को सेवन थर्टी पीएम पर खेला जाएगा। और ये वाला जो मैच है दोस्तों, ये शारजाह क्रिकेट स्टेडियम में खेला जाएगा। सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूं इन्वेस्टमेंट की, तो भाई आपको इस मैच में नॉर्मल इन्वेस्टमेंट रखना है, कोई भी हाई इन्वेस्ट नहीं करना है और न ही लो इन्वेस्ट करना है, मीडियम इन्वेस्टमेंट, ठीक है, ठीक ठाक मैच है इन्वेस्टमेंट के तरीके से। अगर ग्रैंड लीग में दोस्तों आप करना चाहो तो थोड़ा बहुत कर सकते हो। ग्रैंड लीग से रिलेटेड भी कुछ टिप्स मैं आपको आगे इस वीडियो में बता दूंगा, है ना। बाकी दोस्तों मैं तो आपको यही बोलूंगा कि इस वीडियो को ध्यान से देख लेना और उसके बाद इस मैच में इन्वेस्ट करना, ताकि आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके का इन्वेस्टमेंट आपको इस मैच में करना चाहिए, कितना इन्वेस्टमेंट आपको करना चाहिए, ठीक है। बाकी दोस्तों देखो यार, हमेशा की तरह आपको इस मैच में जीतने के लिए जिस भी इंफॉर्मेशन की जरूरत पड़ेगी, जो भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, वो मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देख लेना। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक चीज और बता दूं कि बहुत सारी इंफॉर्मेशन तो मैं आपको आगे इस वीडियो में बता दूंगा, लेकिन इस मैच की जो फाइनल टीम होगी, जिससे मैं खुद भी खेलूंगा और जिससे अपनी पूरी Fantasy Support की फैमिली भी खेलती है, वो आपको यार आगे इस वीडियो में नहीं मिल सकती। और क्यों नहीं मिल सकती? क्योंकि वो अभी तक बनी नहीं है। आपको पता है अभी तक इस मैच का टॉस नहीं हुआ है, और जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है। टॉस होने के बाद दोस्तों अपने पास फाइनल प्लेइंग इलेवन आती है, उसको देख के हम अपनी फाइनल टीम बनाएंगे, ठीक है। तो अपनी जो भी फाइनल टीम होगी वो हमेशा की तरह टॉस के बाद मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड करूंगा। तो आप में से जिस भी भाई ने अभी तक हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है, भाई टेलीग्राम चैनल आपको जरूर से ज्वाइन करना है, बहुत ज्यादा जरूरी है। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कैसे करोगे, देखो उसके लिए जो लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल के लिंक पे आप क्लिक करोगे, दो तीन सेकंड के अंदर एकदम फ्री में आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे, ठीक है। मैं आपको दिखा भी देता हूं दोस्तों, फिलहाल मैं करंटली अभी हमारे टेलीग्राम चैनल से एक लाख तैंतीस हजार से भी ज्यादा लोग जुड़े हुए हैं और रेगुलरली हमारी फाइनल टीम्स और अपडेट्स का एकदम फ्री में फायदा उठा के बहुत अच्छी विनिंग कर रहे हैं, ठीक है। अगर आप नहीं जुड़े हो, इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिली जाएगी, आपको जुड़ जाना है। अभी जाकर जुड़ना चाहो अभी जाकर जुड़ जाओ, या फिर इस वीडियो को खत्म करने के बाद जुड़ना चाहो बाद में जुड़ सकते हो, वो आपकी चॉइस है, ठीक है। और उसके अलावा दोस्तों आप में से जिस भी भाई ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो भाई कहां पीछे रह रहे हो यार, लगभग पांच लाख लोग ऑलरेडी हमारे साथ यूट्यूब पर जुड़ चुके हैं। तो आपने नहीं किया सब्सक्राइब, नीचे सब्सक्राइब वाला बटन आ रहा होगा, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बगल में जो बेल आइकन आ रहा है वो दबा के ऑन कर लेना। लाखों लोगों ने यार हम पे भरोसा दिखाया, ठीक है। आप भी दिखाओ, आपके पास भी सारी अपडेट और टीम्स आती रहेंगी, आपकी भी विनिंग्स होती रहेगी। अब दोस्तों बात करते हैं देखो इस मैच के बारे में। तो सबसे पहले पिच और ग्राउंड के बारे में डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले तो देखो यार मौसम तो एकदम ऐसा रहने वाला है क्लाउडी, लेकिन बारिश आने के चांसेस नहीं है, तो मैच अपने को देखने को मिल जाएगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों देखो शारजाह के पिच के बारे में। तो यार शारजाह का जो पिच है वो फुल ऑफ रन है, यानी कि यहाँ पर रन स्कोर करना उतना ज्यादा मुश्किल नहीं है अभी, और ये तो खैर पहले से ही चलता आ रहा है, ठीक है। शारजाह का पिच है यानी कि बैटिंग फ्रेंडली पिच है, ठीक है। अगर मैं बात करूँ दोस्तों पिछले मैच की, तो यहाँ पर दो सौ चालीस से भी ज्यादा का स्कोर बना था। एक्जैक्ट अगर मैं बताऊँ तो पिछले मैच में टू फोर्टी वन का स्कोर किया था, एक टीम ने दो सौ इकतालीस रन बनाए थे। तो आप खुद सोच सकते हो कि कितना फ्लैट पिच है, कितना सही बैटिंग फ्रेंडली पिच है, ठीक है। बाकी दोस्तों एवरेज स्कोर की अगर मैं बात करूँ तो वन एटी समथिंग आपको इस मैच में दिख सकता है। और अगर दोस्तों मैं बात करूँ बॉलिंग की, तो देखो यार बॉलर्स को तो वैसे कम सपोर्ट है यहाँ पर ऑफकोर्स, लेकिन अगर थोड़ा बहुत सपोर्ट में बात करूँ तो पेसर्स को मिल जाता है स्पिनर्स की तुलना में, ठीक है। बाकी दोस्तों देखो यार पिच से रिलेटेड भी अपने पास अगर और कोई इन्फॉर्मेशन आएगी जो कि टॉस होने तक आ सकती है, ठीक है, कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आएगी तो वो मैं आपके साथ अपने टॉस के बाद टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट परफॉर्मेंस की, तो वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर मैं बात करूँ तो अभी इस सीजन में एक ही मैच हुआ है इन दोनों टीम्स के बीच में, जिसको डेजर्ट वाइपर्स ने जीत लिया था। और अगर मैं बात करूँ दोस्तों रिसेंट परफॉर्मेंस की, तो वो भी आपकी स्क्रीन के सामने। अगर मैं बात करूँ वॉरियर्स की, शारजाह वॉरियर्स की, तो सात मैच अभी तक इन्होंने इस सीजन में खेले, तीन मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं, एक मैच नो रिजल्ट में हो गया था। पॉइंट्स टेबल में फोर्थ पोजीशन पर बैठे हैं, ठीक है। डेजर्ट वाइपर सात मैच खेले, पांच मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं और पॉइंट टेबल में सेकंड पोजीशन पर बैठे हैं। मतलब कि ऑफकोर्स जो अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं वो इस टाइम पे डेजर्ट वाइपर्स हैं। sharjahwarriors को इस मैच में हरा भी सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों टीम स्ट्रेंथ का तो आइडिया आपको अब आगे जब मैं प्लेइंग इलेवन और प्लेइंग इलेवन के रिकॉर्ड बताऊंगा ना तब आपको अच्छे से लग जाएगा, don't worry about that. और उनके बारे में भी हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले देखो यार आप में से जिस भी भाई ने अभी तक भी हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो यार देखो आपके भाई का वीडियो है, फटाफट से आपको वीडियो को लाइक करना है। इस वीडियो पर दोस्तों लाइक टारगेट है आपके लिए दो हज़ार लाइक्स का, जो कि मैंने कल भी रखा था, आपने कंप्लीट नहीं किया था। सो उम्मीद करता हूँ कि इस मैच में तो आप कर ही दोगे, है ना। एक सेकंड लगेगा यार, कोई चार्ज नहीं लगेगा, फटाफट से वीडियो को लाइक करो। खैर बात करते हैं दोस्तों प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो sharjahwarriors की जो एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। अगर इनमें भी कोई चेंज होगा तो वो अपने को टॉस के टाइम पे ही पता लगेगा, ठीक है। और अब हम बात करते हैं दोस्तों इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में। सबसे पहले दोस्तों अपने पास नाम आ जाता है रहमानुल्लाह गुरबाज का, जो कि आपको ओपनिंग करते हुए दिख जाएंगे, ऑफकोर्स हम सब जानते हैं इनको, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं उनके टी ट्वेंटी रिकॉर्ड की, तो इन्होंने आज तक अपने करियर में टोटल एक सौ आठ मैच खेले हैं टी ट्वेंटी के, जिनमें इन्होंने लगभग सत्ताईस सौ के समथिंग रन बनाए, छब्बीस से भी ज्यादा का बैटिंग एवरेज है। और इन्होंने जो चार मैच खेले हैं रिसेंटली इस लीग में, उसमें आप देख सकते हो पिछले मैच में फिफ्टी आई थी, उसके पहले इनके जो तीन मैच थे वो खराब गए थे, लेकिन यार पिछले मैच में अच्छी टच में नजर आ रहे थे, इसलिए हम डेफिनेटली गुरबाज को अपनी टीम में ट्राई करेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कार्डमोर की अगर मैं बात करूं तो वन थर्टी वन मैच इन्होंने खेले हैं, तीन हजार चार सौ से भी ज्यादा रन है, ट्वेंटी नाइन से भी ज्यादा का बैटिंग एवरेज है। और अगर आप पिछले चार मैच देखोगे तो हर एक मैच में इसने पॉइंट दिया, मतलब कि पिछले मैच में थोड़े कम पॉइंट दिए, बाकी हर एक मैच में इसके पॉइंट आए हैं, एक शतक आ चुका है, एक फिफ्टी आ चुकी है। डेफिनेटली यार कार्डमोरी आपकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक है और कैप्टन वाइस कैप्टन के भी अच्छी चॉइस है, काफी अच्छी फॉर्म में है बंदा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूं मार्कस स्टोइनिस की, तो ये अभी अभी बीबीएल खेल के आ रहे हैं। बिग बैश लीग में दोस्तों इनकी जो फॉर्म है वो ठीक है। बाकी दोस्तों देखो बॉलिंग तो पिछले मैच में करवाई नहीं थी और बॉलिंग से ज्यादा उम्मीद में रखूंगा भी नहीं, ठीक है। पिछले मैच में बैटिंग की थी, एक ही मैच खेला अभी तक यूएई टी ट्वेंटी में, जिसमें नौ रन बनाए थे। जमे नहीं है ना यार यूएई की पिचेज में और ऑस्ट्रेलिया की पिचेज में फर्क है, अभी बिग बैश लीग खेल के आ रहे हैं, ठीक है। उसके बाद जो डेनली की अगर मैं बात करूं तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपके स्क्रीन के सामने है, ठीक है। इन्होंने पिछले जो चार मैच खेले दोस्तों, एक फिफ्टी आई है, एक ट्वेंटी नाइन not out की पारी आई है, दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई है ओवरऑल, दो मैच में थोड़ी मतलब डाउन रही है, है ना। अब देख लेना अगर डेनली को अपनी टीम में रखना हो तो रख लेना, अगर नहीं रखना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, एक एवरेज परफॉर्मर आपकी टीम के लिए हो सकता है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन आ जाता है एडम होस का। ये भी बीबीएल खेल के आ रहे हैं, आपको पता है बीबीएल में ये भी अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन पिछले मैच में ये भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पाए, ओनली पंद्रह रनों की पारी खेले थी, ठीक है। उसके बाद मोहम्मद नबी की अगर मैं बात करूं, ये तो एक वर्ल्ड क्लास ऑलराउंडर है। बाकी दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनको जरूरी नहीं है कि पूरे ओवर बॉलिंग मिले और इनको जरूरी नहीं है कि बैटिंग भी आए, क्योंकि बैटिंग ऑर्डर भी डाउन है और बॉलिंग भी इनको पूरे चार ओवर मिलने के चांसेस थोड़े कम ही रहते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों इनके जो पिछले चार मैच हैं वो आप देख सकते हो, पहले मैच में एक विकेट लिया, बैटिंग नहीं है, उसके बाद विकेट भी नहीं मिला, उसके बाद बीस रन बनाए, बॉलिंग नहीं थी, और पिछले मैच में अठारह रन not out की पारी खेली और बॉलिंग मिली थी, उसमें विकेट नहीं लिया था, ठीक है। उसके बाद पोल वॉल्टर की अगर दोस्तों मैं बात करूं, पचासी मैच इन्होंने खेले, ये इनका कुछ रिकॉर्ड है। ये भी एक अच्छे ऑलराउंडर है। पिछले जो दो मैच इन्होंने इस लीग में खेले उसमें से एक मैच में बैटिंग के साथ पॉइंट दे दिए, एक मैच में बॉलिंग के साथ पॉइंट दे दिए, और कई बार ऐसा भी होगा कि बैटिंग और बॉलिंग दोनों के साथ पॉइंट देगा, ठीक है। तो ये आपके लिए एक रिस्की चॉइस हो जाते हैं अपनी टीम के लिए, ध्यान रखना।
उसके बाद दोस्तों नवीन उल हक की अगर मैं बात करूँ तो एक काफी अच्छा बॉलर है, पिछले चार में से हर एक मैच में इसने विकेट लिया है, एक बार पांच विकेट होल भी आ चुका है, तो ध्यान रखना ये भी बंदा काफी अच्छी फॉर्म में है और इस मैच में भी आपकी टीम के लिए एक ठीक पिक हो जाता है। ठीक पिक इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर बॉलर्स को सपोर्ट कम है। अगर यहीं पर मान लो कि बॉलर्स को सपोर्ट अच्छा होता तो फिर मैं बोलता कि नवीन उल हक आपकी टीम के लिए बहुत अच्छा पिक हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर मैं बात करूँ नूर अहमद की तो ये भी एक बॉलर है, इनका जो रिकॉर्ड आप अपनी स्क्रीन के सामने कोई खास इंप्रेसिव है नहीं। पिछले दो मैच से तो रेगुलरली एक एक विकेट ले रहे हैं, लेकिन उससे पहले दो मैच इनके रेगुलर विकेट ले गए थे, ठीक है। जुनैद सिद्दीकी दोस्तों इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले चार मैच में टोटल चार विकेट ले चुके हैं वैसे तो, लेकिन दो मैच इनके विकेट ले गए। और जवादुल्लाह की अगर मैं बात करूँ तो नए बॉलर हैं, तीन मैच खेले अभी तक और एक भी विकेट अभी नहीं टीम के नाम नहीं कर पाए, तीनों मैच का जीरो रिकॉर्ड है आपकी स्क्रीन के सामने, ठीक है। तो ये तो हो गई है दोस्तों शारजा वॉरियर्स की टीम की बात। अब हम बात करते हैं डिजर्ट वाइपर्स की, तो इनकी जो एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने है, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले अपने पास ऑप्शन आता है मुस्तफा का, जिन्होंने इकहत्तर मैच आज तक अपने करियर में खेले हैं, जिनमें बारह सौ से ज्यादा रन बनाए और चौहत्तर विकेट लिए, मतलब कि बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट दे सकता है। बाकी दोस्तों रिसेंट फॉर्म अगर आप इनकी देखोगे तो ये कुछ ऐसी है, पिछले चार में से तीन मैच में इन्होंने बॉलिंग की है, जिनमें सिर्फ एक मैच में विकेट निकाल पाए, मतलब कि विकेट रेगुलरली नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है। बाकी बैटिंग से तो अभी तक एक भी मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है, मैक्सिमम ही ट्वेंटी थ्री रनों की पारी आई है, ठीक है। तो अगर आपको सेफ खेलना हो तो डेफिनेटली यार मैं कहूंगा कि मुस्तफा को रख लेना, लेकिन अगर थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद हो तो फिर आप ड्रॉप भी कर सकते हो, इसको कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद दोस्तों मुस्तफ़ा के बाद अपने पास ऑप्शन आता है एलेक्स हेल्स का, जो कि इनकी टीम के one of the best player हैं इस टाइम पे, ठीक है। पिछले अगर आप चार पांच मैच देखोगे तो एक शतक आ चुका है, एक 99 की पारी आ चुकी है, एक 62 not out की पारी आ चुकी है। पिछले दो मैच से बंदा नहीं चल पा रहा है और ये हो जाती है आपकी ग्रैंड लीग की टीम, ठीक है। देखो अपनी स्मॉल लीग की टीम में तो डेफिनेटली हम एलेक्स हेल्स को ट्राई करने वाले हैं क्योंकि बंदा इनफॉर्म है, है ना। पिछले एक दो मैच में परफॉर्मेंस नहीं किया, कोई बात नहीं है, लेकिन उससे पहले रेगुलर अच्छी परफॉर्मेंस की है तो अपनी टीम में डेफिनेटली रखेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं इसको बहुत सारे लोग अपनी टीम में रखेंगे, लगभग फोर्टी परसेंट से ज़्यादा लोग अपनी टीम का कैप्टन बनाएंगे। आपको अपनी ग्रैंड लीग की टीम से इसे ड्रॉप कर देना है क्योंकि जस्ट इन केस ये बंदा फ्लॉप हो गया तो आपकी जो वो ग्रैंड लीग की टीम है जिसमें आपने एलेक्स हेल्स को ड्रॉप किया है वो आपको कहीं नहीं रुकती दिख रही, वो ऊपर आएगी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कोलिन मुनरो की अगर मैं बात करूं, उनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने है। पिछले अगर आप चार मैच देखोगे, तीन मैच में अच्छे पॉइंट दिए हैं और डेफिनेटली यार कोलिन मुनरो आपकी टीम के लिए एक अच्छे पिक रहने वाले हैं, ठीक है। सैम बिलिंग्स की अगर मैं बात करूं, इनका जो रिकॉर्ड है दोस्तों वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले चार में से एक मैच में भी उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है कि इनको कंसीडर करें। बाकी दोस्तों सैम बिलिंग्स एक एक्सपीरियंस बैट्समैन है और हार्ड हिटिंग कर सकते हैं, ये बात सब मैं मानता हूं। इनकी नंबर चार पर बैटिंग भी आ जाएगी, तो अगर सेफ खेलना हो तो रख सकते हो। बाकी अगर आप रिसेंट फॉर्म देखोगे तो उतनी कुछ खास नहीं है, सिर्फ एक मैच में ट्वेंटी फाइव रनों की मैक्सिमम पारी आई है, ठीक है। उसके बाद शेरफन रदरफोर्ड की दोस्तों अगर मैं बात करूं तो ये एक middle order power hitter batsman है, आपको पता है। पिछले चार मैच अगर आप देखोगे तो एक फिफ्टी आ चुकी है, एक ट्वेंटी सेवन not out की पारी आ चुकी है। दो मैच थोड़े ऐसे कह सकता हूँ कि डाउन रहे हैं, लेकिन शेरफन रदरफोर्ड आपकी ग्रैंड लीग के अच्छे पिक हो जाते हैं, खास करके तब जब एलेक्स हेल्स को आप अपनी ग्रैंड लीग की टीम से ड्रॉप कर रहे हो, है ना। उसके बाद दोस्तों बेनी हबल की अगर मैं बात करूं, उनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से पॉइंट दे सकता है। बैटिंग ऑर्डर थोड़ा डाउन रहता है इसलिए बैटिंग आने के चांसेस कम रहते हैं। बाकी दोस्तों बॉलिंग से भी पिछले चार मैच में सिर्फ एक मैच में इसने झंडे काटे हैं, तीन मैच इसके सस्ते गए हैं, ठीक है। मार्क वुड की अगर दोस्तों मैं बात करूं, इस सीजन में अभी तक एक मैच खेला है जिसमें एक भी विकेट नहीं आया था, थोड़ी ठुकाई भी हुई थी। टॉम करन की अगर मैं बात करूं, उनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले चार मैच में टोटल पांच विकेट ये बंदा ले चुका है, एक मैच इनका विकेट लेस किया था, लेकिन टॉम करन एक अच्छे बॉलर है, मतलब डिसेंट बॉलर है और आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो ऑफकोर्स।
उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन आता है ल्यूक वुड का, जिन्होंने 96 मैच खेले हैं, 94 विकेट लिए हैं, 8.45 की इकोनॉमी। इस सीजन में दोस्तों अभी तक सिर्फ एक मैच खेला जिसमें विकेट नहीं ले पाए थे और 7 के समथिंग इकोनॉमी से अपने रन ठुकवाए थे, ठीक है। बाकी दोस्तों ये बीबीएल खेल के आ रहे हैं, आपको पता है, और बिग बैश लीग में अच्छी फॉर्म में थे, लेकिन फिर वही बात आ जाती है, वो बिग बैश लीग है, ठीक है। ये यूएई टी ट्वेंटी है, वहां पर ऑस्ट्रेलियन पिच है, यहाँ पर दुबई के पिच है, तो यहाँ पर फर्क पड़ जाता है पूरी तरीके से, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर मैं बात करूँ सिराज अहमद की, तो इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपकी स्क्रीन के सामने, पिछले चार में से ओनली एक मैच में इसने विकेट लिया, ये भी बंदा अभी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। और पथिराना भी दोस्तों उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं है। हालांकि दोस्तों पथिराना ने श्रीलंका के लिए भी खेला है और अच्छे एक तरीके से बॉलर भी हैं, लेकिन अभी अच्छी फॉर्म में नहीं है। ओवरऑल आप रिकॉर्ड देखोगे तो टी ट्वेंटी में वैसे भी इन्होंने कोई खास परफॉर्मेंस नहीं किया है, पिछले चार मैच में ओनली दो विकेट लिए हैं और दो मैच इनके विकेटलेस भी गए हैं। बाकी दोस्तों देखो अभी तक इस वीडियो में मुझे आपको जितनी इन्फॉर्मेशन बतानी थी वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। आ, सारे प्लेयर के सारे रिकॉर्ड बता दिए, हेड टू हेड रिकॉर्ड बता दिए, रिसेंट परफॉर्मेंस बता दी, पिच रिपोर्ट बता दी, ठीक है। अब आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक टीम बना के दिखाने वाला हूँ, लेकिन यार वही बात है, ये जो भी मैं आपको टीम दिखाऊंगा ये अपनी फाइनल टीम नहीं रहेगी, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ एक डेमो टीम रहेगी। फाइनल टीम आपको टॉस के बाद हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिली जाएगी। दो तीन मिनट के अंदर अपना वीडियो खत्म हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि नीचे डिस्क्रिप्शन खोल लेना है या फिर कमेंट बॉक्स खोल लेना है, वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करना है और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। इतना छोटा सा आपको काम करना है। बाकी दोस्तों मैंने अपना ड्रीम इलेवन अकाउंट खोल लिया है, ये रहा अपना आज वाला मैच। इसकी मैं आपको एक डेमो टीम बना के दिखा देता हूँ कि कौन कौन से प्लेयर आपकी टीम के लिए बेस्ट रह सकते हैं, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों देखो विकेट कीपर सेक्शन की, तो अपने पास ये दोनों ऑप्शन आ जाते हैं ऑफकोर्स, जिसमें गुरबाज को तो डेफिनेटली अपनी टीम में रखना ही रखना है, ठीक है। और बिलिंग्स का मैंने आपको बता दिया कि हार्ड हिटिंग है, नंबर चार पर बैटिंग भी करेंगे, लेकिन पिछले चार में से ओनली एक मैच में इन्होंने डिसेंट पॉइंट दिए हैं, बाकी किसी मैच में उतने नहीं दिए, ठीक है। तो गुरबाज को एक बार के लिए मैं रख रहा हूँ और बाकी बिलिंग्स के बारे में हम और बात करेंगे, एक मिनट रुक जाओ, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो अपने पास चॉइसेज आ जाती हैं एलेक्स हेल्स की, कोलिन मुनरो की, जिनको डेफिनेटली दोनों को मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। उसके बाद दोस्तों नीचे से कार्डमेरो का ऑप्शन है, जिनको भी डेफिनेटली हम अपनी टीम में ट्राई करने वाले हैं, क्योंकि इन तीनों की जो फॉर्म है वो अच्छी है। उसके बाद दोस्तों नीचे से अपने पास ऑप्शन आता है एडम होस का, शेरफन रदरफोर्ड का, जो डेनली का, ठीक है। एडम होस मैंने आपको बता दिया सिर्फ एक मैच खेला है, बीबीएल में डिसेंट फॉर्म में थे। शेरफन रदरफोर्ड मिडल ऑर्डर में अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और जो डेनली जो कि नंबर चार पर बैटिंग कर सकते हैं, टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर लेंगे, ठीक है, और डिसेंट आपको पॉइंट भी दे सकते हैं। फिलहाल के लिए दोस्तों मैं रिस्क लेकर जो डेनली को अपनी टीम में रख रहा हूँ, बाकी अगर आप एडम होस और रदरफोर्ड को अपनी टीम में ट्राई करना तो कर सकते हो, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन की दोस्तों अगर हम बात करें तो ऑलराउंडर सेक्शन में अपने पास मार्कस स्टोइनिस का ऑप्शन आता है। ध्यान रखना दोस्तों ये जो पिच है ये बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है, तो उसके हिसाब से हम एक टीम मॉडिफाई कर रहे हैं, ठीक है। मार्कस स्टोइनिस एक है। उसके बाद दोस्तों मोहम्मद नबी है, जिनका बैटिंग ऑर्डर भी थोड़ा डाउन है और बॉलिंग भी पूरी नहीं मिलती है, इसलिए रिस्क लेके मोहम्मद नबी को आप ड्रॉप भी कर सकते हो, ठीक है। टॉम करन को डेफिनेटली मैं अपनी टीम में ट्राई करूंगा। और उसके बाद दोस्तों बेनी होवल है, पॉल वोल्टर हैं, ठीक है, मुस्तफा है जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे और बॉलिंग भी करवा सकते हैं। मुस्तफा को दोस्तों एक बार के लिए मैं अपनी टीम में रख रहा हूँ। बेनी होवल और पॉल वोल्टर में से किसी एक को अगर आप अपनी टीम में ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, बाकी दोनों के ही बारे में दोस्तों हम एक बार और बात करेंगे। पहले आते हैं बॉलिंग सेक्शन में। बॉलिंग सेक्शन में दोस्तों अपने पास ऑप्शन आता है, देखो सबसे पहले नवीन उल हक का, जिनको डेफिनेटली हम अपनी टीम में ट्राई करेंगे। बाकी ल्यूक वुड का अपने पास ऑप्शन है, पथिराना का ऑप्शन है, वोट का ऑप्शन है, जुनैद सिद्दीकी का ऑप्शन है, नूर अहमद और ये शिराज अहमद वगैरह, इन सब का ऑप्शन है, ठीक है। अब दोस्तों देखो एक बात बताऊं, ड्रीम इलेवन पे तो आपको बताया कि एक रूल है जो इनमें आप एक बॉलर वगैरह से काम चला सकते हो, जो कि देखो सही बात बताऊं गेम का मजा बिगाड़ रहा है, लेकिन मैं आपको एक टीम बना के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से आप बनाओगे। बाकी दोस्तों ये जो मैं आपको टीम बना के दिखा रहा हूँ ये आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। सबसे पहले मैं ल्यूक वुड को अपनी टीम में रखना चाहूंगा क्योंकि एक क्वालिटी बॉलर है, ठीक है। पिछले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई, कोई बात नहीं, लेकिन कर सकता है, ठीक है। और नीचे से दोस्तों मैं जुनैद सिद्दीकी को अपनी टीम में ट्राई करना चाहूंगा क्योंकि ये बंदा यहाँ के पिचेस से थोड़ा फेमिलियर है, ठीक है। बाकी मार्क वुड वगैरह को अगर आप ट्राई करना चाहो कर सकते हो, इसको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये हो गए अपने मिनिमम जो तीन बॉलर उठाने होते हैं वो। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में आप किसे उठा सकते हो तो मैंने बता दिया मार्क, मार्कस स्टोइनिस आपके लिए एक चॉइस है जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे नंबर तीन या चार पर, ठीक है। उसके अलावा बेनी होवल है, पोल वोल्टर हैं, ये सब हैं। और बैटिंग सेक्शन में अगर आप किसी को उठाना हो तो एडन होस हैं, रदरफोर्ड है, ठीक है, और यहाँ से बिलिंग्स है। एक बार के लिए दोस्तों मैं अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ स्टोइनिस को कि क्या पता ये बंदा चल ही जाए। और ये आपकी स्क्रीन के सामने जो है ये हो गई है अपनी डेमो टीम तैयार, ठीक है। बाकी अगर आप दोस्तों जैसे ड्रीम इलेवन के रूल्स के हिसाब से टीम बनाना चाहो तो वो भी कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो कि बॉलर्स में से जुनैद सिद्दीकी को ड्रॉप कर सकते हो, ल्यूक वुड को मान लो ड्रॉप कर दिया एक्स्ट्रा बैट्समैन के रूप में, मान लो कि बिलिंग्स वगैरह को उठा लिया, तो वो सारे आप काम कर सकते हो। और बाकी दोस्तों यार अपनी इस टीम में जो भी चेंजेस होंगे, जो भी अपडेट होंगे, वो तो मैंने आपको बता दिया, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल ही जाएंगे और टेलीग्राम चैनल के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल ही जाएगी, ठीक है। बात करते हैं दोस्तों देखो कैप्टन और वाइस कैप्टन की नहीं ग्यारह प्लेयर में, लेकिन उससे पहले देखो यार अपना जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया। तो आप में से जिस भी भाई ने अभी तक भी वीडियो को लाइक नहीं किया है वो जाते जाते यार वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, और जिस भी भाई ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भाई चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि आपका बहुत अच्छा प्रॉफिट करवा सकता है ये चैनल, वो भी एकदम फ्री में, ठीक है। खैर बात करते हैं दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में। तो in form batsman Alex Hales, in form batsman Tom Cardmore, दोनों दोनों अच्छी चॉइस है आपके लिए। उसके अलावा दोस्तों कोलिन मुनरो भी ऐसे तो एक अच्छे प्लेयर हैं, डेफिनेटली ये भी आपकी टीम के लिए अच्छे चॉइस हो जाते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। एक बार के लिए मत जाना क्योंकि पीछे बैटिंग सपोर्टिंग है तो फिर हम टॉप ऑर्डर बैट्समैन को ही बनाने का देखेंगे, ठीक है। गुरबाज वगैरह को भी अगर आप ट्राई करना चाहो रिस्क लेके तो कर सकते हो। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेज में भी कोई अपडेट होंगे तो वो भी मैं आपके साथ टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, अपना ध्यान रखिएगा।